ਅੱਗੇ ਵਧਾਂਗੇ। ਹਿਮਾਚਲ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਸਰਦਰੁੱਤ ਇਜਲਾਸ ਦਾ ਤੀਜਾ ਅਤੇ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਹੈ ਅੱਜ, ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਹੰਗਾਮਾ ਹੋਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਇੱਥੇ ਜੋ ਹੈ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ। ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਨੂੰ ਡੀ ਨੋਟੀਫਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਗਰਮਾਉਣ ਦੇ ਆਸਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਸੀਐਮ ਕੈਗ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਨੂੰ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਨੇ।
ਹਾਲਾਂਕਿ ਕੁਝ ਬਿੱਲ ਵੀ ਸਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਸਦਨ ਇਜਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਕਾਇਦਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬੇਹੱਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੰਗਾਮਾ ਭਰਪੂਰ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਕੀ ਕੁਝ ਵਾਪਰਦਾ ਹੈ ਇਸ ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗੀ। ਹਿਮਾਚਲ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦਾ ਅੱਜ ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਹੈ, ਆਖਰੀ ਦਿਨ ਵੀ ਹੰਗਾਮੇ ਦੇ ਆਸਾਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਨੂੰ ਡੀ ਨੋਟੀਫਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਗਰਮਾਉਣ ਦੇ ਆਸਾਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਵਿੱਚ ਸੀਐਮ ਸੁੱਖੂ ਅੱਜ ਕੈਗ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਨੂੰ ਸਦਨ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਜੋ ਕਿਆਸਰਾਈਆਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਹਨ।
ਅਤੇ ਦੱਸ ਦਈਏ, ਅੱਜ ਰਾਜਪਾਲ ਦੇ ਭਾਸ਼ਣ ਦਾ ਸੀਐਮ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸੁੱਖੂ ਨੇ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੇ ਜੋ ਅਹਿਮ ਮਸਲੇ ਨੇ ਜਿਸ ਤੇ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਨੇ ਚਰਚਾ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਤੇ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਅੱਜ ਸੀਐਮ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁੱਖੂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣਗੇ। ਬੇਹੱਦ ਹੀ ਅਹਿਮ ਦਿਨ ਅੱਜ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਵਿਸ਼ਾਲੀ ਜੁੜ ਗਏ ਨੇ। ਵਿਸ਼ਾਲੀ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਕਿਹੜੇ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਬਹਿਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਜੀ
जी, मैं आपको बताऊं कि आज आ, सदन का तीसरा और आखिरी दिन है शीतकालीन सत्र का। तो आज आ, जो हमारे पास खबरें आ रही हैं कि विपक्ष, चूंकि विपक्ष के पास सिर्फ आज का दिन है अपना शक्ति प्रदर्शन करने को या अपनी ताकत दिखाने को या अपनी बात जो है वो सख्ती से पटल पर रखने को, तो आज विपक्ष बिल्कुल सरकार को घेर सकता है। आपको जैसे आपने बताया दो तीन चीजें, जैसे कैग की रिपोर्ट जो है वो सदन पर रख सकती है, राज्यपाल के अभिभाषण पर विपक्ष जो है उस पर भी हंगामा कर सकता है, लेकिन कुछ एक विधेयक भी पेश किए जा सकते हैं। और उसके साथ ही आपको बता दें कि एफ आर बी एम कानून, इसका पूरा जो फुल फॉर्म है वो है राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन, यानी बजट के मैनेजमेंट पर जो विधेयक है उसका आज पेश किया जा सकता है। और उसके बाद माल और सेवा कर संशोधन अमेंडमेंट विधेयक जो है दो हज़ार तेईस, उस पर भी चर्चा होगी। और उसके बाद जो मेन मुद्दा उसी पर आते हैं कि सदन में आज खूब हंगामा देखने को मिल सकता है, तो हमारी पूरी तरह से नजर उस पर जरूर बनी रहेगी। और आपने जैसे कहा कि डी नोटिफिकेशन का जो मुद्दा है वो शुरू से ही विपक्ष का एक बहुत बड़ा मुद्दा है और पाँच सौ तेरह संस्थान जो हैं वो डी नोटिफाई किए जा चुके हैं सुक्खू सरकार बनने के बाद से।
ਜੀ
आपको एक और अपडेट हम दे दें कि कल अचानक ही सत्र के खत्म होने के तुरंत बाद सीएम सुक्खू दिल्ली के लिए रवाना हो गए, क्योंकि कैबिनेट गठन ना होने का मुद्दा भी बड़ा गर्मा रहा था, तो वो तुरंत दिल्ली रवाना हो गए और गुरुवार यानी कल देर रात तक वो दिल्ली में ही थे और इसी कैबिनेट के गठन को लेकर उनकी चर्चा होती रही। आ, मतलब डिटेल में उस पर कहीं ना कहीं गहन डिस्कशन जो है कल देर रात तक चली।
ਜੀ
और अब आज जो है हो सकता है कि जो बड़े बड़े मुद्दे हैं, डी नोटिफिकेशन का मुद्दा, संस्थानों को जैसे बंद करने का जो मुद्दा है, और साथ ही साथ ओपीएस का जो बहाली का मुद्दा है, उस पर भी कल हमने कुछ लोगों से भी बात की थी। हालांकि वो भी आश्वासन जता रहे हैं कि नहीं, ये सरकार कर देगी, लेकिन विपक्ष जो है इस पर जरूर सरकार को घेरेगा। तो आज सीधा सीधा हम कह सकते हैं कि हमें हंगामे की तस्वीरें देख, देखने को मिल सकती हैं।
ਵੈਸ਼ਾਲੀ, ਬਿੱਲ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਅੱਜ?
जैसे मैंने आज एक कहा कि एफ आर बी एम, उसका मैं एक पूरा वो बताती हूँ फुल फॉर्म क्या है। ये राजकोषीय, जैसे जो भी जो पैसे अलॉट होते हैं या बजट जो सैंक्शन होता है उस पर जो विधेयक है उस पर चर्चा होगी। और उसके बाद आपको बता दें और कौन सा है, मेन मेन यही दो मुद्दे हैं। एक तो एफ आर बी एम जो चर्चा विधेयक है उस पर चर्चा हो सकती है, और उसकी जो दूसरा बड़ा है वो है कैग रिपोर्ट, जो हमारे पास जो लेटेस्ट अपडेट आई है। ये दो मुद्दे हैं जिस पर जो है वो सबकी नजर बनी रहेगी। एफ आर बी एम पर हम लेटेस्ट रिपोर्ट जैसे जैसे आती जाएगी हम आपको बताते भी जाएंगे कि उस पर क्या चर्चा हुई, क्या हुई है।
ਜੀ ਜੀ
फिलहाल कैग और एफ आर बी एम विधेयक जो है वो एक बड़ा मुद्दा है जिस पर हमारी भी नजर बनी रहेगी कि क्या पेश हुआ और कैसी चर्चा हुई और उससे क्या निकला।
ਜੀ
जी।
ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੈਸ਼ਾਲੀ, ਵੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਫਿਲਹਾਲ ਤਮਾਮ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਐਫ ਆਰ ਬੀ ਐਮ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸੀਏਜੀ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਅੱਜ ਪੇਸ਼ ਹੋਵੇਗੀ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕੀ ਅਹਿਮ ਪੱਖ ਇੱਥੇ ਸੀਐਮ ਸੁਖਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁੱਖੂ ਵੱਲੋਂ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।